तो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। श्लोक बोल के हम पहले स्टार्ट करेंगे। ब्रह्मणो हि समारब्धम आत्रेयादिषु पूजिताम् अस्मदाचार्यं पर्यन्तं वंदे गुरुपरम्पराम्। आयुर्वेद रतं वंदे माधवाख्यं महागुरुम्। आयुर्वेदामृतं सर्वं शिष्येभ्यः प्रदत्तवान्।
आयुर्वेद
दृष्टाज्ञानि दृष्टकर्म कृतकर्मा तथैव अध्यापको भिषक्श्रेष्ठो महान् संशोधकस्तथा।
प्रदत्तवान्
गुणैः एते समुदितैः यत्कार्यं प्रतनोति सः। समुद्यर्तं हि कार्यस्य वयं प्रयतामहे। ये वाला स्क्रीन दिख रहा है?
Yes sir.
Okay. तो पिछला चैप्टर हमने देखा न वेगंधारी, न वेगन धारणीय अध्याय, ये हमने देखा।
Yes sir.
आज हम आठवां चैप्टर स्टार्ट करेंगे, indriyopkramaniya. तो इंद्रिय का अर्थ होता है जो हमारे इंद्रिय है, तो वो एकादश भी बोले हैं, पाँच भी बोले हैं, उभयात्मक मन भी बोला है, छह भी बोला है, तो ऐसे बहुत सारे हैं अलग अलग आचार्यों के हिसाब से। तो कुछ होते हैं कर्मेंद्रिय, कुछ होते हैं ज्ञानेंद्रिय। एक है उभयात्मक मन, मतलब जो कर्मेंद्रिय भी है और ज्ञानेंद्रिय भी है, उभयात्मक। और तो पिछले चैप्टर में हमने क्या देखा? पिछले चैप्टर में वेगान मतलब ये चतुष्क कौन सा चालू है अभी हमारा। हमने देखा कि सूत्र स्थान की रचना जो है वो सात चतुष्कों में हुई है, और बाकी लास्ट के दो चैप्टर है संग्रह द्वय।
दूसरा चतुष्क
कौन सा?
दूसरा चतुष्क है।
हाँ, कौन सा नाम क्या है उसका? एक देखा था ना हमने, बी एस एन एल क्रिया। तो बी एस पहला भेषज, दूसरा एस से स्वस्थ चतुष्क। तो स्वास्थ्य चतुष्क के अंदर अभी हम देख रहे हैं, पहले चार हो गए, अगले चार जो है वो स्वास्थ्य स्वास्थ्य रहने के लिए क्या इंपॉर्टेंट है उसके बारे में बता रहे हैं यहाँ पे। तो देखते हैं, अभी स्टार्ट करते हैं। अथात इंद्रिय उपक्रमणीयम अध्यायं व्याख्यास्यामः इति स्माहो भगवान आत्रेयः। तो इंद्रिय उप, हाँ,
सर सर आपने क्या बोला बीएसएनएल मतलब पहला बिशप चतुष्क, दूसरा स्वास्थ्य चतुष्क, तीसरा
एन से निर्देश चतुष्क, एल जो है वो साइलेंट है, एल जो है वो साइलेंट है।
निर्देश और लास्ट। ओके।
हम्म फिर क्रिया के से कल्पना चतुष्क, तो वहाँ पे सब स्नेहन स्वेदन वगैरह आ, आ जाएँगे। आर से रोग चतुष्क, आई वापिस साइलेंट है।
ओके रोग।
फिर K R I silent, Y से योजना चतुष्क, और लास्ट में ए, ए से अन्नपान चतुष्क।
Okay sir, thank you.
समझा? तो ये सात चतुष्क है।
लास्ट में क्या बोला सर, ए से?
अन्नपान चतुष्क।
अन्न पान चतुष्क।
हाँ, तो अभी हम स्वास्थ्य चतुष्क का आखिरी चैप्टर indriyopkramaniya उसके बारे में देख रहे हैं।
ओके।
तो इस चैप्टर में जब अगर हम निकालते हैं तो इस चतुष्क के अंदर जो चैप्टर्स थे तो मतलब फिफ्थ सिक्स सेवन एट, तो पांचवें चैप्टर का नाम क्या है? मात्रा शीतियो अध्याय।
मात्रा
हाँ। छठा कौन सा है? तस्य शीतीय। सातवां कौन सा है? न वेगन धारणी।
तस्याशित धारण।
और अभी है indriyopkramaniya. तो स्वास्थ्य रहने के लिए मात्रा शीतीय मात्राशी स्यात्। तो आहार के बारे में, आहार मात्रा कितनी होनी चाहिए, किस टाइप का खाना खाना चाहिए, गुरु लघु खाना चाहिए, कम खाया तो क्या होगा, ज्यादा खाया तो क्या होगा, भूख लगने पर खाना चाहिए, तो भूख लगा उसके सही लक्षण क्या है, वो सब डिटेल में दिया है। तो ये स्वस्थ रहने के लिए जो इम्पोर्टेंट है वो उसका अगला है तस्य शीतीय। तो वहां पे ऋतुचर्या का, तो ऋतु के हिसाब से हम कैसे रहेंगे, क्योंकि देखोगे पेशेंट आके वही बोलते हैं कि सीजन चेंज होता है मुझे बीमारी होती है, गर्मी के सीजन में मुझे तकलीफ होती है। सोरायसिस के पेशेंट आके बोलते हैं मुझे ठंड के सीजन में सब तकलीफ बढ़ जाता है। तो ये स्वस्थ रहने के लिए हमें पेशेंट को बोलना है कि आप इस ऋतु में ये ये चीजें खाओ, ये ये चीजें मत खाओ, ये मेडिसिन लो, ये मेडिसिन मत लो, रहने सहने में ये बदलाव करो, वो बदलाव करो। तो ये सब तस्य स्थिति में है। न विज्ञान धारणी, तो न वेगन धारणीय का अष्टांग हृदय के अंदर नाम क्या है चैप्टर का?
अ, सर अ से ऐसा कुछ तो है, याद नहीं आ रहा अभी।
चौथा चैप्टर है रोगान अनुत्पादनीय है।
रोगोत्पाद्य, रोगान अनुत्पाद्य।
रोग, हाँ, तो अनुत्पादन, रोग को उत्पादन ही नहीं होने देगा अगर हमने वेगों का धारण किया तो, है ना। तो ये स्वस्थ है ना, रोग नहीं मतलब स्वस्थ रहना। तो जब तुम इतना डीपली हर एक चीज का सब्जेक्ट इतने डीप से पढ़ोगे तो तुम्हें हर एक वर्ड के अंदर कोई इतना डीप मीनिंग है ये समझेगा। यहाँ पे इन लोगों ने खाली लिख दिया कि न वेगन धारणीय, पर वाग्भट ने उसी को, जो वाग्भट ने जिसने स्टडी किया चरक सुश्रुत का, तो वो क्या बोलते हैं इसको, रोग अनुत्पादनीय नाम देते हैं उसको। तो वेगों का धारण अगर तुम सही वेग जो है उसका धारण, और जो वेग का धारण नहीं करना चाहिए उसका उदाहरण किया, तो रोग उत्पाद होंगे ही नहीं, तो ये स्वस्थ होगा ना वो। तो इसीलिए उसको इस चतुष्कय में रखा है। और लास्ट है indriyopkramaniya. तो त्रिविध हेतु कौन से है? स्नेहा आंसर देनी चाहिए। त्रिविध हेतु कौन से है?
सर वो कालार्थ कर्म नाम योगो हीन मिथ्या वो है क्या?
हाँ बराबर। हाँ, तो काल, अर्थ और कर्म। तो अर्थ का मतलब क्या है? इंद्रिय का उनके अर्थ से संबंध होना, इंद्रियार्थ से। तो ये जो है, ये इतना बड़ा रीजन है त्रिविध हेतु जो बोला है किसी भी बीमारी का, तो इंद्रियों को वहां पे मेंशन किया है, इंद्रियों का उसके अर्थ से। उसमें भी तीन टाइप है: हीन योग, अतियोग, मिथ्या योग। है ना। किसी ने देखा ही नहीं, धृतराष्ट्र ने कभी लाइट को देखा ही नहीं है, तो आंखों के सामने अंधेरा है, हीन योग है। अतियोग मतलब रात को सो के रात भर मोबाइल चला रहे, ये मिथ्या योग में भी आ जाएगा। अतियोग में मतलब क्या, दिन भर मोबाइल चलाना ज्यादा टाइम तक, ये अतियोग है। मिथ्या योग मतलब एकदम से जो ब्राइट लाइट्स है, जैसे रात में अंधेरे में और हम कोई मूवी, डरावनी मूवी देख रहे हैं तो उसके लाइट जो है उसकी फ्रीक्वेंसी चेंज होती रहती है, तो ये मिथ्या योग में आ गई ये सब। तो ये तीनों को इसीलिए indriyopkramaniya ये चैप्टर डाला है कि तुम्हें भले ही सब कुछ पता हो, मुझे दिनचर्या पता है, ऋतुचर्या पता है, नववेगान धारणीय पता है, पर इंद्रियों को अपने कंट्रोल में ही नहीं है तो व्याधि तो हो गई ना। मुझे पता है मेरे लिए ये चीज गलत है, पर मैं वो कर रहा हूँ, मतलब प्रज्ञापराध जो हमने देखा, उसी को लेके ये indriyopkramaniya, इंद्रियों को कंट्रोल में रखना, उसके बारे में ये चैप्टर है। तो अभी टीका देखो, स्वस्थाधिकारे, तो जो हमने देखा स्वस्थाधिकार मतलब स्वस्थ चतुष्क चालू है। आहार आचार चेष्टासु प्र, परम प्रयत्नम आतिष्ठेत इति उक्तम। तत्र आहार चेष्टाः कश्चित् पूर्व अध्याय त्रयेण प्रतिपादिता। तो आहार और चेष्टा के बारे में पिछले तीन चैप्टर में प्रतिपादिता हमने बताया है। तेन अवशिष्टस्य आचार अभिधानार्थम, और अभिधान इसको रख के तथा इंद्रिय मन मनसाम अतियोग अयोग मिथ्यायोग परिहार उपचेष्टा दर्शनार्थम च इंद्रिय उपक्रमणीयम आह। ये सब देख के हम अभी indriyopkramaniya चैप्टर बताएंगे। तत्र अपि वक्ष्यमाणं चेष्टा आचार्योः प्रायेण इंद्रियादि विषयत्वेन इंद्रियादीन एव तावत् आह। इंद्रियस्य उपक्रमेणं व्याकर्तुम आरंभः तम इंद्रिय उपक्रमण इंद्रिय करणम अधिकृत कृतोध्याय इंद्रिय उपक्रमणी। तो इंद्रिय के बारे में डिटेल में इस चैप्टर में बताएंगे, इसलिए इस चैप्टर का नाम बोला है इंद्रिय उपक्रमणी। अभी देखो पहला अगला सूत्र, इह सु इह खलु पंचेन्द्रियाणि पंचेन्द्रिय द्रव्याणि पंचेन्द्रिय अधिष्ठानानि पंचेन्द्रियार्थाः पंचेन्द्रिय बुद्धयो भवन्ति इति उक्तम इंद्रिय अधिकारे। तभी इस इंद्रिय अधिकार ये इस चैप्टर में हम क्या क्या देखेंगे, तो इंद्रिय पंच पंचक बोलते हैं इसको। तो पहला है पंचेंद्रिय, पांच जो इंद्रिय है वो। तो यहाँ पे बेसिकली जो पांच इंद्रिय है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पे पंच इंद्रिय के बारे में बात करेंगे। तो जो पंच इंद्रिय है वो ज्ञानेंद्रिय है। उस इंद्रिय के द्रव्य, जो पंचेंद्रिय द्रव्य है उसके बारे में, पंचेंद्रिय के अधिष्ठान क्या है, मतलब चक्षुर इंद्रिय है लेकिन उसका स्थान क्या है, नेत्र है, ये उसका अधिष्ठान। उसके अर्थ मतलब रूप रस गंध स्पर्श, ये सब जो है वो पंचेंद्रिय के अर्थ हैं। पंचेंद्रिय बुद्धि मतलब इंद्रिय और इंद्रियार्थ इन दोनों का संयोग होता है तो मन को कुछ पता चलता है, उसको बोलते हैं बुद्धि। अभी फॉर एग्जाम्पल देखो कि अभी हम जैसे पंचेंद्रिय बुद्धि, हमारा ध्यान किस पे है, पंचेंद्रिय बुद्धि वर्ड पे है, लेकिन बाकी वर्ड्स भी तो है ना।
लेकिन हमें इस वक्त क्या समझ रहा है पंचेंद्रिय बुद्धि। हमारे आजू बाजू में बहुत सारी चीजें चल रही है, बहुत सारी आवाजें हैं, लेकिन बुद्धि हमें किस चीज की हो रही है, जो मैं बोल रहा हूँ वो। तो ये पंचेंद्रिय बुद्धि जो समझता है, ब्रेन एनालाइज करके जो अ, ये बनाता है उसका एक रिजल्ट, उसको बोलते हैं पंचेंद्रिय बुद्धि। तो ये सब के बारे में हम इस चैप्टर में देखेंगे। इधर डाउट है किसी को? ये चीज समझा क्या देखने वाले क्या नहीं?
अ, सर आपने जो त्रिविध हेतु में हीन मिथ्या और अति बोला था, तो इसमें हीन और मिथ्या में हम कैसे फर्क निकाल सकते हैं?
मिथ्या मतलब गड़बड़, कुछ भी गड़बड़। हीन मतलब कम यूज करना, एकदम कम, है ना। फॉर एग्जाम्पल, कोई इंसान है, उसको चलने के लिए बोला जाए पर वो चलेगा ही नहीं, दिन भर बैठे रहेगा, तो ये हीन योग है ना। बिल्कुल भी यूज नहीं कर रहा है अपने कर्मेंद्रिय का, तो ये हीन योग है। अतियोग मतलब क्या है, जो जिम में जाके बहुत ज्यादा जिम जिम करते हैं दिन भर, वो अतियोग है। और मिथ्या योग मतलब क्या है, विषम, विषम रूप में एकदम जिम जैसे करना चाहिए उसका उल्टा पुल्टा ही करके जो करते हैं वो मिथ्या योग, गलत। ये अभी ऋतु के हिसाब से अगर देखें हम, तो अगर गर्मी का सीजन है उसमें गर्मी होगी ही नहीं, तो ये हो गया हीन योग। बहुत ज्यादा गर्मी हो गई तो ये हो जाएगा अतियोग। और गर्मी के सीजन में बारिश होना, ये हो गया मिथ्या योग। समझा? मिथ्या मतलब कुछ भी एकदम जो एक्सपेक्टेड नहीं है वो।
Okay sir.
ठीक है, ये पाँचों चीज समझे ना। जो पंचेंद्रिय कौन से हैं वो देखेंगे, फिर इसके बाद उनके द्रव्य कौन से हैं कि वो किस चीज से, <clears throat> उनमें महाभूत कौन से है वो, फिर उसके बाद उनके अधिष्ठान, उनके अर्थ और उनकी बुद्धि, उसके बारे में हम देखेंगे इस चैप्टर में। अभी अगला, अतीन्द्रियम पुनर्मनः सत्व संज्ञकम चेत इति आहुर एके तदर्थ आत्मसंपद आयत्त चेष्टम चैत्य प्रत्ययभूतम इंद्रियाणाम। तो अभी मन के बारे में यहाँ पे बोला है कि अतीन्द्रिय मनम, अतीन्द्रिय, अतीन्द्रिय का मतलब क्या है, जो इंद्रिय, जो बाकी जो हमने इंद्रिय देखे उसको छोड़ के अलग। जैसे हमने ज्ञानेंद्रिय देखा और कर्मेंद्रिय देखा, लेकिन इनको छोड़ के एक और इंद्रिय है, वो है मन। तो वो अतीन्द्रिय पुनर्मन, तो उसको सत्व संज्ञ, सत्व भी बोलते हैं या तो चेत भी बोलते हैं, चेतस ये भी बोलते हैं। तो कुछ लोग इसको चेतस बोलते हैं, कुछ लोग सत्व संज्ञक बोलते हैं। तदर्थम आत्मसंपद चेष्टम चेष्ट प्रत्यय भूतम इंद्रिया। तो ये जो मन है जब इंद्रिय के साथ मिलता है तो हमें किसी भी चीज का ज्ञान होता है। ठीक है, जैसे अभी वैसे ही हमने बात किया कि हमारे लेक्चर में सबको ही लेक्चर में बैठे रहता है, सुनता सबको ही है, लेकिन जब तक मन नहीं लगता है तब तक हमें समझ में नहीं आता।
है ना। अगला श्लोक देखेंगे कि स्व अर्थे इंद्रिय अर्थ संकल्प व्यभिचरण व्यभिचरणात् अनेकम एकम अस्मिन् पुरुषे सत्वम रजः तम सत्वगुण योगाच्च न च अनेकत्वम न हि एकम ही एक कालम अनेकेषु प्रवर्तते तस्मात् न एक काला सर्वेन्द्रिय प्रवृत्ति। अभी मन के कर्म के बारे में बोला है। तो मन के स्व अर्थ, तो मन के कार्य जब आगे जाके पढ़ोगे तो वहां पे लिखा है कि चिंत्य विचार्य ऊह्य ध्येय ये सब जो है वो मन के कार्य है। तो मन ये सब भी करता है, प्लस इंद्रियार्थ, जो इंद्रिय के अर्थ है जैसे शब्द स्पर्श रूप रस गंध, ये सब, प्लस हर एक का संकल्प, संकल्प मतलब कुछ ठान लेना ये करना है। व्यभिचरण, व्यभिचरणात् अनेकस्मिन, ऐसे अनेक पुरुषे सत्वम, तो ऐसे बहुत सारे कार्य ये मन करता है। लेकिन उसके साथ जो मन है वो सत्व रज तम, सत्व गुण योगा च अनेक, न च अनेकत्व। इसके साथ भी हम बोलते हैं ना कि कोई राजस है, कोई सात्विक है, कोई तामस है, तो वो जिन चीजों का विचार ज्यादा करता है, फॉर एग्जाम्पल किसी को भी ले लो, जो हम बाबा वगैरह देखते हैं उनको सात्विक बोलते हैं, जो विलन वगैरह है उनको राजसिक बोलते हैं, और जो दिन भर सोए रहते हैं उनको तामसिक बोलते हैं। तो ये मन के ऊपर डिपेंड करता है कि उनका मन कैसा है, किसके बारे में ज्यादा संयोग हो रहा है उससे, जिस ज्यादा कौन सा भाव दिखा रहा है वो, उस हिसाब से। न च अनेकत्व, तो मन भले ही एक ही है, मन एक ही है, न ही एकम ही एक कालम अनेकेषु प्रवर्तते। तो ऐसा किसी किसी को लग सकता है कि मन अनेक है, क्योंकि मैं एक साथ में बोल भी रहा हूँ, सुन भी रहा हूँ, देख भी रहा हूँ, ये सब, लेकिन मन एक ही है। उसकी स्पीड इतनी ज्यादा है, उसकी गति इतनी ज्यादा है कि वो इतने सारे कार्य ऐसा लगता है हमें एक साथ हो रहे हैं, पर with in fraction of second मन, अगर तुम सोचोगे कि मैं देख रहा हूँ तो आंखों के नेत्र के पास जाएगा, अगर तुम सोचोगे मैं सुन रहा हूँ तो मन कान के पास जाएगा, अगर तुम सोचोगे मैं सूंघ रहा हूँ तो मन जो है वो घ्राणेंद्रिय के साथ संपर्क करेगा। तो मन की गति इतनी ज्यादा है लेकिन मन एक ही है। और एक टाइम पे तस्मात एक काला सर्वेंद्रिय प्रवृत्ति, तो न एक काला सर्वेंद्रिय प्रवृत्ति बोला कि एक ही समय पे सब इंद्रियां अपना काम नहीं कर सकती है एक ही समय पे। पर मन की गति इतनी ज्यादा है कि हमें लगता है कि एक ही समय पे सब हो रहा है। ठीक है, समझे क्या ये?
Yes sir.
हाँ, तो यहाँ पे मन का इम्पोर्टेंस है। अभी कुछ कुछ बच्चे जो हैं, जो ऑटिज्म वगैरह के आते हैं, तो उनमें मन पे ही हमें काम करना पड़ता है कि वो देखते हैं, समझते हैं, सब है, लेकिन जो उनका मन उस इंद्रिय से अटैच नहीं हो पाता है, लिंक नहीं हो पाता है, इसीलिए वो लोग कोई काम पूरा नहीं कर पाते। है ना। अभी हम हम भी हमें भी कभी कभी लगता है हमें पढ़ने का मन तो बहुत होता है लेकिन पढ़ाई नहीं हो पाती है। क्यों? क्योंकि हमारा मन उस इंद्रिय के साथ अटैच नहीं हो पाता है, मिल के काम नहीं कर पाता है, तो इसीलिए पढ़ाई नहीं होती है।
अगला श्लोक, यद गुणम च अभीक्ष्णम पुरुषम अनुवर्तते सत्वम तत् सत्वम एव उपदिशन्ति मुनयो बाहुल्यात अनुशयात। तो यद गुणम, अभी हमने जैसे मैंने पिछले श्लोक में बताया कि जो इंसान जो ज्यादा प्रकट करेगा, जिसका ज्यादा दिखेगा हमें, व्यपदेशस्तु भूयसा ऐसा बोला है। व्यपदेशस्तु भूयसा मतलब जो ज्यादा मात्रा में दिखाएगा, आधिक्य जिसका ज्यादा होगा। यद गुणम च अभीक्ष्णम, अभीक्ष्णम मतलब ज्यादा, पुरुषम अनुवर्तते, जो पुरुष है वो जिसका अनुवर्तन मतलब जो ज्यादा आचरण में लाएगा, सत्वम तो उसका मन, तत् सत्वम एवं उपदिशन्ति मुनयोः बाहुल अनुशयात। अनुशयात मतलब उसका अधिकार, उसका आचरण जो करेगा वो लगाव संबंध, उसको अनुशय बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, कोई इंसान दिन भर चिड़चिड़ करता है, दिन भर गुस्सा करता है, कुछ भी बात बोलो लेकिन वो ऐसे झगड़े के मूड में ही आ जाता है, तो हम बोलते हैं भाई इसका स्वभाव जो है वो राजसिक है। कोई लोग एकदम चिल रहते हैं, कुछ भी बोलो, झगड़ा करो, गाली दो, पर एकदम शांत रहते हैं, तो वो तामसिक में आते हैं। और सत्व जो हमेशा अच्छा ही बोलेंगे, सही ही बोलेंगे, तो वो है सत्व, सात्विक। तो ऐसे मन के तीन प्रकार है। समझा ये?
Yes sir.
हाँ। ये वाला चैप्टर जो है थोड़ा सा अलग अलग टाइप है, आध्यात्म जैसा है थोड़ा, पर समझ लो तुमको क्वेश्चन के हिसाब से यही आएगा, इंद्रिय पंच पंचक एक्सप्लेन करो। तो ये पांच, हर एक इंद्रिय का टेबल बना लो, उसमें इंद्रिय कौन सा है, उसके द्रव्य कौन सा है, अधिष्ठान कौन सा है, उसके विषय कौन सा है और उसकी बुद्धि कौन सी है। इतना ही याद रखना है। नेक्स्ट, मनः पुरसराणि इंद्रियाणि अर्थ ग्रहण समर्थानि भवन्ति। तो ये जो मन है, सरानी सरगुण की वजह से वो जब इंद्रिय और उसके अर्थ से मिलता है तभी ग्रहण समर्थ होते हैं इंद्रिय। इंद्रिय अकेले कुछ नहीं कर सकते, उनको एक प्रेरणा लगती है, एक मोटिवेशन लगता है, जो कौन करता है? मन। है ना? जैसे मैंने एग्जांपल दिया कि तुम बुक लेके कितना भी पढ़ो, पर जब तक तुम्हारा मन नहीं होगा तब तक कुछ दिमाग में जाएगा नहीं। तो वैसे ही बोला है, मनः पुरसराणी इंद्रियाणी, तो मन ढकेलता है सब इंद्रियों को, मन पुश, पुशिंग पावर कौन है किसी भी इंद्रिय का? मन है। अर्थ ग्रहणानि समर्थानि भवन्ति, तभी वो अर्थ ग्रहण के लिए समर्थ बनेगा। नेक्स्ट श्लोक, तत्र चक्षु श्रोत्रम घ्राणम रसनम स्पर्शनम इति पंचेंद्रियाणि। अब यहाँ से जो इंद्रिय पंच पंचक के बारे में हमने बात किया वो यहाँ से स्टार्ट होगा। तो सबसे पहले पंचेंद्रिय कौन से हैं वो बोलते हैं कि तत्र चक्षुः श्रोत्रम घ्राणम रसनम स्पर्शनम इति पंचेंद्रियाणि। तो पंचेंद्रिय कौन से हैं? चक्षु मतलब नेत्र, श्रोत्र मतलब कान, घ्राण मतलब नासा, रसन मतलब जिह्वा, स्पर्शनम मतलब स्किन। इति पंचेंद्रियाणि, ये पांच इंद्रिय है। अगला श्लोक, पंचेंद्रिय द्रव्याणि। तो इसमें महाभूत प्रधान कौन से है उसके बारे में बोलेंगे हर एक इंद्रिय में। खम, वायु, ज्योतिर, आपो, भूहु इति। तो इस हिसाब से ऊपर से लेके नीचे तक, खम मतलब आकाश, वायु, तेज, जल, पृथ्वी।
तो ये रिस्पेक्टिवली है। सबसे पहले आकाश बोला था, तो यहाँ पे
खम है तो खम मतलब आकाश। ख मतलब आकाश।
हाँ, तो चक्षु में तो तेज है, श्रोत्र मतलब ये है, श्रोत्र में आकाश है, चक्षु में तेज है, घ्राण में गंध मतलब पृथ्वी है, रसन में जिह्वा में पानी रहता है ना तो वहाँ पे आप है, और स्पर्शन में वायु है। समझा क्या?
Yes sir.
हाँ, फिर से एक बार रिवाइज करते हैं। चक्षु में आलोचक पित्त है, तुमको याद है, तो क्या रहेगा? तेज रहेगा। श्रोत्र में अवकाश है, कैविटी है, मतलब आकाश महाभूत। घ्राण में गंध है, सेंट लेने का, और पृथ्वी में गंध रहता है, तो पार्थिव महाभूत कहाँ पे? घ्राण में है। रसन में गीला गीला रहता है, वेटनेस रहता है, तो जल है। और स्पर्शन में वायु है।
जिह्वा।
हाँ, वायु है। तो ये हो गए उसके पंचेंद्रिय द्रव द्रव्य। अभी अगला, पंचेंद्रिय अधिष्ठानानि। अभी पंच इंद्रिय तो हमने देख ली, अ, उसके अधिष्ठान तो देखो अभी, जैसे एलोपैथी में मतलब मॉडर्न साइंस में हर एक नर्व का न्यूक्लियस रहता है, तो ब्रेन में सबका न्यूक्लियस है, वैसे ही हमारे इंद्रिय के अधिष्ठान है बाहर जो दिखते हो, लेकिन सबका इंद्रिय कहाँ पे है? तो ब्रेन में है। इसलिए शिर में है, शिर प्रदेश में, इसलिए शिर को उत्तमांग बोले। उत्तमांग मतलब शिर प्रदेश, क्योंकि वहाँ पे सब इंद्रियों का मूल स्थान है। तो पंचेंद्रिय का अधिष्ठान क्या है? अक्षिणी। चक्षुरेंद्रिय का अधिष्ठान क्या है? अक्षि। घ्राणेन्द्रिय का अधिष्ठान क्या है? नासिका। श्रोत्रेंद्रिय का है कर्ण। रसनेन्द्रिय का जिह्वा और स्पर्शनेन्द्रिय का त्वक च इति। नेक्स्ट देखेंगे प,
सर तो ज्ञानेंद्रिय और अधिष्ठान में फर्क क्या हो गया? वो सेम ही हो गया ना?
क्या?
सर जो पहले आपने प्या- पाँच ज्ञानेंद्रिय बोला था उसमें और उसके अधिष्ठान में क्या फर्क हो गया? That is same and one thing only ना?
नहीं नहीं, वही बोल रहा हूँ ना कि जो इंद्रिय है वो ब्रेन में है, उसके अधिष्ठान जो है वो बाहर दिखते हैं। है ना? अभी फॉर एग्जाम्पल पंखा है, पंखा एक स्विच बोर्ड इमेजिन करो, स्विच बोर्ड। स्विच बोर्ड में बल्ब का भी बटन रहेगा, फैन का भी बटन रहेगा, ट्यूबलाइट का भी रहेगा, बाकी घर में लाइटिंग है उसका भी रहेगा, बाहर का लाइट है उसका भी रहेगा, है ना? ये सब एक ही जगह पे है ना। इंद्रिया मतलब एक जगह पे शिरा में है, पर इसके अधिष्ठान जो कार्य करने का प्रदेश है वो अलग अलग रहेगा। तो वो घ्राण है, नासा है, नेत्र है, कर्ण है, ये सब ये उसके अधिष्ठान है। ठीक है। तुमको अगर नाक पे चोट लगा तो तुम्हारा सूंघना कभी बंद नहीं होगा, पर सर पे चोट लगा और जो घ्राणेन्द्रिय का स्थान है वहाँ पे चोट लगा तो तुम्हारा स्मेल का पावर चला जाएगा। समझा? फर्क समझ रहा है?
Yes sir.
समझा? डिफरेंस समझा है?
पर लेकिन जो कर्ण मर्म है उस पे लगने से अ, सूंघने का पावर चला जाता है ना?
घ्राणनाश। हाँ बराबर।
हाँ तो
तो वही बोल रहा हूँ ना, इंटरकनेक्टेड है, पना मर्म पे लगेगा, पना मर्म पे लगेगा।
तो अधिष्ठान,
तो
मतलब अधिष्ठान पे भी लगा तो भी तो पावर जा सकती है ना?
हाँ, लेकिन वहीं पे मर्म नहीं है ना, उसी पे। पना मर्म जो है वो थोड़ा ऊपर है ना, नासा के एकदम नासा में नहीं है। चक्षु के अंदर कोई मर्म नहीं है, चक्षु के आजू बाजू में है। आवर्त है, अपांग है, उपनासिका है, स्थपनी है, तो ये सब चक्षु के एकदम इस स्थान पे नहीं है, उसके आजू बाजू में है। कर्ण भी है तो कर्ण के पीछे है विदुर मर्म।
आजू बाजू में लगेगा सर तो विकलांगता आ जाएगी, मतलब उसमें कुछ भी डिफॉर्मिटी आ सकती है, मतलब एकदम पूरा विजन जाएगा नहीं, बट इंद्रियों में लगा तो डायरेक्टली ब्रेन को इफेक्ट होगा, जैसे कि लाइक पिट्यूटरी ग्लैंड में कुछ हो गया तो कुछ सिक्रीशन एंड ऑल नहीं होगा, तो हम लोग जैसे फेस कर सकते हैं वैसा।
हाँ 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 हाँ। तो ये इंद्रिय के अधिष्ठान अलग है और इंद्रिय का मूल स्थान अलग है। वो सब ब्रेन में है, शिर में। आगे जब तुम अर्थे दश महामूलीय ये तीसवा चैप्टर जो है उस उधर के चैप्टर्स पढ़ोगे तो वहाँ पे आए ये सब रेफरेंस। ये सब शिर प्रदेश में है। शिर को उत्तमांग क्यों कहा गया है? त्रिमर्मीय में जो त्रिमर्म है, श्रेष्ठ मर्म है, शिरो हृदय बस्ती, तो शिर को उत्तम अंग कहा गया है वहाँ पे। तो उत्तम अंग क्यों है? क्योंकि सब इंद्रिय का अधिष्ठान है, इसीलिए। नेक्स्ट, पंचेंद्रिय अर्थ। तो पाँच इंद्रिय के अर्थ, शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध। शब्द किसका अर्थ रहेगा?
आकाश, मतलब अ, श्रोतेंद्रिय।
हाँ मतलब कौन सा इंद्रिय?
श्रोतेंद्रिय।
श्रोत्र, श्रोतेंद्रिय का।
हाँ, स्पर्श,
स्पर्शन इंद्रिय का।
हाँ रूप,
स्पर्शनेन्द्रिय, त्वचा। ऊपर चक्षु इंद्रिय।
चक्षु इंद्रिय।
रस
रसेंद्रिय।
रसन इंद्रिय।
और गंध,
घ्राणेन्द्रिय।
घ्राणेन्द्रिय।
घ्राण इंद्रिय।
अनेन्द्रिय।
तो हाँ, तो वैसे ही। फिर अगला है पंचेंद्रिय बुद्धि, चक्षु बुद्ध्यादिका ताः पुनः इंद्रिय इंद्रियार्थ सत्व आत्मा सन्निकर्षजा क्षणिका निश्चयात्मिकाश्च इति एतत् पंच पंचकम। इस प्रकार से पंच पंचक है इंद्रिय का। तो अभी यहाँ पे क्या बोला है? पंचेंद्रिय बुद्धि, बुद्धि मतलब जो फाइनल नॉलेज जो हमें जनरेट होता है ये सब होने के बाद, तो कैसे होता है, प्रोसेस क्या है? ताहा कैसे होगा? पुनः इंद्रिय, इंद्रिय अर्थ, है ना। जब तक मैं आँख बंद करके बैठूं मुझे कुछ दिखेगा ही नहीं, तो इंद्रिय और इंद्रिय अर्थ अर्थ का संबंध होगा ही नहीं, है ना। जब इंद्रिय का इंद्रिय के अर्थ से सत्व, सत्व मतलब मन, मुझे लगता है, मेरे मन को लगता है कि मुझे पढ़ना चाहिए, तो जब तक ये प्रेरणा मन नहीं देगा तब तक मुझे कुछ समझेगा नहीं, और फिर वो होने के बाद जो मनस है वो आत्मा के पास जाएगा। तो ये पूरा प्रोसेस होना चाहिए, तभी भी हमें तभी हमें बुद्धि किसी भी चीज का नॉलेज मिलता है।
ठीक है, ऐसे ही देख लिया और हमेशा के लिए याद हो गया ऐसा नहीं होगा। मन से लगना चाहिए, मन से लगने के बाद इंद्रिय उसके अर्थ से मिलना चाहिए। और ये जो पूरा ज्ञान है ये आत्मा के पास जाना चाहिए, और आत्मा को जो ज्ञान होगा उसको बोलते हैं बुद्धि। प्रोसेस समझाइए।
Yes sir.
हाँ सर।
हाँ, अभी तुम लोग का जैसे मन हुआ कि चलो दस बज गए हैं, संहिता वाचन करना चाहिए, तो तुम्हारा मन जाएगा इसके बाद चक्षुरेंद्रिय के पास, श्रोतेंद्रिय के पास, और अ, स्पर्शनेंद्रिय के पास भी, और जो बोलने का कौन सा है, नहीं रसनेन्द्रिय नहीं रहेगा, ठीक है। तो <laughs> चक्षुरेंद्रिय और श्रोतेंद्रिय, मन इनके पास जाएगा। फिर तुम लोग देख रहे हो और सुन रहे हो, तो ये जो मन गया इंद्रिय, इंद्रिय गया इंद्रियार्थ के पास, और फिर मैं जो बोल रहा हूँ वो तुम्हारा ब्रेन प्रोसेस कर रहा है और फिर तुम्हें समझ रहा है, तो इसको बोलते हैं बुद्धि। है ना। ये बुद्धि दो टाइप की हो सकती है, क्षणिका, निश्चयात्मिका। क्षणिका मतलब कुछ क्षण के लिए, और निश्चयात्मिका मतलब जो दिमाग में बैठ गया निश्चय एकदम फिक्स, तो वो है, उसको बोलते हैं बुद्धि। इति एतत्, इस प्रकार से पंच पंचकम, पाँच प्रकार के इंद्रिय पंच पंचक हैं। तो अभी हम ये श्लोक पढ़ेंगे और फिर रुकेंगे। मनो मनोअर्थो बुद्धिर आत्मा च इति आध्यात्म द्रव्य गुण संग्रह शुभाशुभ प्रवृत्ति निवृत्ति हेतुश्च द्रव्याश्रितं च कर्मं यदुच्यते क्रियते। तो ये द्रव्य आध्यात्म द्रव्य गुण संग्रह है। इसमें चार चीज आते हैं, मन, मन के अर्थ, बुद्धि और आत्मा। तो ये कल हम देखेंगे यहाँ से। अभी तक कुछ डाउट किसी को? बेसिकली यहाँ तक एक ही क्वेश्चन बनेगा, इंद्रिय पंच पंचक, उसका टेबल याद कर लो, पाँच चीजें क्या है, उतना ही बनेगा।
हाँ।
Yes.
हाँ ठीक है। इस चैप्टर में आगे जाके सदवृत्त है, सदवृत्त के ऊपर एलएक्यू बन सकता है पूरा, तो वो आगे थोड़ा इंपॉर्टेंट है, और वो बेसिक गाइडलाइंस एक पर्सन के लिए, पहले अच्छे से बोलना चाहिए, सबको बराबर समझना चाहिए, ऐसा बहुत सारे लाइफ है जो हमें पता होने चाहिए, तो वो भी हम अच्छे से पढ़ेंगे जरा।
हम्म।
यहाँ तक किसी को डाउट है?
No sir.
Okay,
सब समझाती।
बाकी किसी को?
हम्म।
दीपनिका
हाँ यस सर।
समझा सब?
हाँ sir.
Vrushali? Vrushali
sorry sorry sir, mute था। हाँ सर, समझा।
समझा ना सब कुछ?
हाँ।
ठीक है, तो श्रेया एंड श्लोक बोलते हैं और फिर रुकते हैं।
Yes sir.
हाँ, थोड़ा फास्ट बोलना।
Yes sir.
हम्म।
ॐ सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः।
Okay, thank you, good night.
Thank you sir, bye.
Thank you sir.
Good night.
Okay, bye bye.